नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है Vineet Sagar. Recently 224 new species discover हुआ था ग्रेटर मेकोंग रीजन से। आज इस न्यूज़ के ऊपर हम इन डिटेल डिस्कस करेंगे। देखिए, ये डिस्कवरी किया है World Wide Fund ने। World Wide Fund के बारे में बेसिक डिटेल्स हम आगे देखेंगे। वैसे जो 224 न्यू स्पीशीज है उसमें से 155 प्लांट्स है, 16 फिश स्पीशीज है, 17 एम्फीबियंस है, 35 रेप्टाइल्स है एंड 1 मैमल है। और ये कहाँ पे फाउंड हुआ है? ग्रेटर मेकोंग रीजन में। क्या होता है greater Mekong region? It is a region in South East Asia spanning Cambodia, Laos, Myanmar, Thailand and Vietnam. इसे world heavy weight for the discovery of new species भी बोलते हैं, क्योंकि देखिए दोस्तों, ये जो ग्रेटर मेकोंग रीजन है ना, इधर से अक्सर नए नए स्पीशीज डिस्कवर होते हैं। तो रिसेंटली 224 स्पीशीज डिस्कवर हुआ है। अब देखिए दोस्तों, इधर आपको मेकोंग रिवर दिख रहा है। Mekong river is also important, one of the longest river in the world है। चाइना से ओरिजिनेट होता है, इसके बाद लाओस, वियतनाम, थाईलैंड, कंबोडिया जैसे कंट्री से बह के फाइनली साउथ चाइना सी में आके मिलते हैं। अब दोस्तों कौन-कौन से इंपॉर्टेंट स्पीशीज डिस्कवर हुए हैं ये हम देखेंगे। इससे पहले एक बात मैं आपको बताऊं दोस्तों, ये जो ग्रेटर मेकोंग रीजन है ये already one of the biodiversity hotspots है दुनिया में। इधर का भी जो बायोडाइवर्सिटी है धीरे-धीरे डिग्रेड हो रहा है। कारण तो वही है दोस्तों, ज़्यादा एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़ के लिए फॉरेस्ट डिस्ट्रॉय किया जा रहा है, टिम्बर एक्सट्रैक्शन हो रहा है फॉरेस्ट से, एंड डेवलपमेंट, इंफ्रास्ट्रक्चर, ये सब की वजह से भी काफ़ी सारे फॉरेस्ट को डिस्ट्रॉय किया जा रहा है। तो ये सब की वजह से ऑलरेडी ये जो ग्रेटर मेकोंग रीजन है ये one of the biodiversity hotspots है दुनिया में। अब देखिए कौन-कौन से इंपॉर्टेंट स्पीशीज है। सबसे पहले पोपा लंगूर, ये एक टाइप का लंगूर है। 200 से लेकर 250 तक लंगूर डिस्कवर किए गए। इनके लाइफ भी थ्रेट में है दोस्तों। कारण यह है इन्हें हंट किया जाता है, फॉरेस्ट डिग्रेडेशन की वजह से इनका हैबिटेट लॉस हो रहा है, एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़ के लिए भी फॉरेस्ट डिस्ट्रॉय किया जा रहा है एंड टिम्बर एक्सट्रैक्शन के लिए भी काफ़ी सारे फॉरेस्ट को डिस्ट्रॉय किया जा रहा है। तो ये सब की वजह से ये जो लंगूर है पोपा लंगूर, इसकी भी लाइफ जो है थ्रेट में है। अब आप ये सोच रहे होंगे ये पोपा लंगूर नाम कहाँ से आया। देखिए पोपा बेसिकली एक एक्सटिंक्ट वोल्कानो है म्यांमार में, माउंट वोल्का, माउंट पोपा है। तो ये पहला एक वोल्कानिक माउंटेन था, अब इसका एरप्शन नहीं होता, इसलिए एक एक्सटिंक्ट वोल्कानो बोल सकते हो। तो वही वोल्कानो से पोपा लंगूर नाम आया है, ठीक है। अगला स्पीशीज है orange brown knobbly newt. Newt मतलब क्या होता है? देखिए दोस्तों, it's a type of gecko. Gecko का मतलब क्या है हिंदी में बोले तो चिपकली, एक अलग टाइप का चिपकली है, ऑरेंज ब्राउन कलर है, तो ये डिस्कवर हुआ है। फिर एक orange and grey rock gecko, ये भी डिस्कवर हुआ है, ठीक है। गेको मतलब चिपकली मैंने आपको बता दिया। वियतनाम एंड कंबोडिया रीजन में एक बिग हेडेड फ्रॉग डिस्कवर हुआ है एंड एक कलरलेस केव ड्वेलिंग फिश भी डिस्कवर हुआ है। अब दोस्तों आपकी रेफरेंस के लिए एक एक प्लांट स्पीशीज का फोटो भी दिखा देता हूं। यह है बेगोनिया प्लांट और यह है मलबरी और यह है बैम्बू।
अब दोस्तों ये जो ग्रेटर मेकोंग रीजन में ना आपको इंटेंस बायोडाइवर्सिटी देखने को मिलेगा। हाँ, ये बात अलग है, ऑलरेडी ग्रेटर मेकोंग रीजन एक बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट बन चुका है, पर देखिए इधर आपको टाइगर्स, एशियन एलिफेंट्स जैसे एनिमल्स देखने को मिलेगा। उसके अलावा एक एक्सट्रीमली रेयर एनिमल है जिसे सवोला बोलते हैं और एशियन यूनिकॉर्न और स्पिंडल हॉर्न भी बोलते हैं। ये जो फोटो आप देख सकते हो यही है वो animal. This is also under threat दोस्तों। अब जितने भी स्पीशीज है मेकोंग रीजन में, they are extraordinary beautiful products of millions of years of evolution but are under intense threat. कई सारे स्पीशीज ऑलरेडी एक्सटिंक्ट भी हो चुका है। अब दोस्तों finally World Wide Fund for Nature के बारे में कुछ बेसिक डिटेल्स जिन्होंने ये डिस्कवरी किया था। This is an international non governmental organisation. ध्यान दीजिएगा, ये कोई इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन नहीं है, नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, मतलब एक प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन आप बोल सकते हो जो अनेक लोगों के सपोर्ट से काम करते हैं। ये basically wilderness preservation and the reduction of human impact on the environment field में काम करते हैं। बेसिकली वाइल्ड लाइफ को प्रोटेक्ट करना है एंड ये जो ह्यूमन इंपैक्ट है एनवायरनमेंट के ऊपर इसे रिड्यूस करना है, ये इनका मेजर ऑब्जेक्टिव है। इनका फॉर्मर नाम वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड था। अभी भी World Wide Fund for Nature का ऑफिशियल नाम जो है वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड है कनाडा एंड यूनाइटेड स्टेट्स में। कहने का मतलब ये है दोस्तों, World Wildlife Fund and World Wide Fund for Nature दोनों एक ही है, राइट। डब्ल्यू डब्ल्यू एफ दुनिया का लार्जेस्ट कंजर्वेशन ऑर्गेनाइजेशन है, दुनिया भर में 5 मिलियन से ज़्यादा सपोर्टर्स है इनका एंड 100 से ज़्यादा कंट्रीज में ये काम करते हैं। Around 3000 conservation and environmental projects ये चलाते हैं। इनके हेडक्वार्टर है ग्लैंड स्विट्जरलैंड में और ये कुछ इंपॉर्टेंट रिपोर्ट्स भी पब्लिश करते हैं। एक है लिविंग प्लैनेट रिपोर्ट जो हर 2 साल में पब्लिश होता है और एक अर्थ आवर है, ये World Wildlife Fund for Nature का एक एनुअल इनिशिएटिव है जो 2007 में शुरू हुआ था। बेसिकली प्लैनेट का डिग्रेडेशन खत्म करना है, नेचुरल एनवायरनमेंट का जो डिस्ट्रक्शन है ये खत्म करना है, ये सब इनका एम है। तो ये सब के लिए एक एनुअल इनिशिएटिव ये चलाते हैं जो 2007 में शुरू हुआ था जिसका नाम है अर्थ आवर। तो आप ध्यान दीजिएगा, Living Planet report and Earth Hour relate करते हैं World Wide Fund for Nature से। तो दोस्तों that's end of it. I hope आपको समझ में आया होगा। लेक्चर की पीडीएफ एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा जिसका लिंक नीचे प्रोवाइडेड है। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.